Hi everyone, healer of the ages 717 tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रिया और मैं लेकर आ गई हूं आप सभी के लिए फिर से एक और पिक card reading और आशा करती हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो, आज मैं आप लोग के लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ, इस रीडिंग में देखने वाले हैं आपका करियर कैसा रहने वाला है, आपके करियर के लिए क्या गाइडेंस है, क्या एडवाइस है। सो, ये एक तरीके से Career reading है एंड करियर को पर्सपेक्टिव, you know career को ध्यान में रखते हुए जो भी यहाँ पे मैसेजेस हैं, गाइडेंस हैं, वो यहाँ पर हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। सो, यहाँ पे दो ऑप्शन है आप सभी के सामने। ग्रुप नंबर फर्स्ट के लिए है यहाँ पे wolf, okay, and group number two के लिए है यहाँ पे टाइगर। तो दोनों में से जो भी एनर्जीज़ के साथ आप लोग ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हो, दोनों ही बहुत ज़्यादा पावरफुल एनर्जी है, वुल्फ की भी टाइगर की भी। तो आप जिससे भी ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हो, जिस एनर्जी से ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हो, आप वो ऑप्शन को अपने लिए सेलेक्ट कर सकते हो। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइज याद रहे जनरल रीडिंग है तो हो सकता है कुछ चीज़ें आप लोग के साथ रेजोनेट करें, कुछ चीज़ें नहीं भी करें। सो आप सभी एक ओपन माइंड सेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। एंड अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, अगर आप लोगों ने वुल्फ का कार्ड चूज़ किया है तो चलिए देख लेते हैं आपके करियर में सब कुछ कैसा रहने वाला है, क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ गाइडेंस है, एडवाइस है आपके करियर के लिए। तो ये इस रीडिंग में देखेंगे। सो ये कार्ड यहाँ पर साइड से रख देते हैं एंड शफल कर लेते हैं। Option first, please universe guide me. So मैं अभी नहीं ले रही। Three of Cups, okay, the Chariot, Eight of Wands and Four of Pentacles. भाई विश पूरी होने वाली है। ऑप्शन फर्स्ट, आप लोगों ने किसी चीज़ के लिए ना बहुत वेट किया है, बहुत इंतज़ार किया है, कोई रिज़ल्ट के आने का, या फिर से करियर में कुछ भी चल रहा है, किसी प्रमोशन का, किसी जॉब का, किसी इंटरव्यू का, बहुत वेट किया है आपने अपनी किसी ख्वाहिश को you know पूरा करने के लिए, बहुत लंबे सिरे से जैसे इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन फाइनली यहाँ पे मुझे यही सुनाई दे रहा है, योर वेट इज़ ओवर। जो भी आप um, सब्र रखे हुए थे, जो भी आप वेट कर रहे थे, फाइनली यहाँ पर वो ओवर हो रहा है। मूवमेंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों के लिए। सो यहाँ पे मूवमेंट वाली एनर्जी है कि कुछ चीज़ें बदल रही हैं। बदलने से इन द सेंस कि एक शिफ्ट आ रहा है यहाँ पे, एक टर्निंग पॉइंट यहाँ पे आप लोगों के लिए आ रहा है। और कुछ लोग यहाँ पे you know जैसे इंटर्नशिप के लिए कहीं और जा रहे हैं, आप लोग कहीं मूव कर रहे हो, कुछ नए स्किल्स को सीख रहे हो, तो बेसिकली आप आप जिस भी प्रोफेशन से हो, आप जो भी काम करते हो या अगर आप स्टूडेंट भी हो, तो एक तो आपके स्किल्स यहाँ पर अच्छे हो रहे हैं, अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है और एड ऑन होना, कुछ एड ऑन यहाँ पर आपके साथ हो रहा है। कुछ लोग यहाँ पे अपने बिजनेस ट्रिप पर जा रहे हैं या फिर से जैसे कंपनी आपको you know कोई सरप्राइज़ दे रही है, कोई बोनस दे रही है, कहीं ट्रिप का आपको गिफ्ट मिल रहा है, तो ऐसी कुछ चीज़ें ऑप्शन फर्स्ट में आप लोगों के लिए देख रही हूँ। बेसिकली यहाँ पे किस तरीके की एनर्जी है ना, अपने काम को एंजॉय कर रहे हो और खुश हो आप कि आप इस प्रोफेशन में हो, आप सेटिस्फाई हो अपनी इनकम से, जो भी कुछ you know यहाँ पे जैसे जो भी कुछ प्रोसेस चल रहा है अपनी इनकम से, आपका जो भी प्रोफेशन है उससे। लेकिन ऑन the other side अब यहाँ पे ये जो एनर्जी आ रही है ये थोड़ी सी चैलेंजिंग है। मतलब ये एनर्जी एक एकदम सेटिस्फेक्शन वाली एनर्जी है और फिर ये वाली एनर्जी कैसे है कि ऊपर ऊपर से देखने में तो सब कुछ अच्छा है, ऊपर ऊपर से देखने में तो सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, है ना, लेकिन अंदर से परेशान हो। और ये कुछ चीज़ें आपकी पर्सनल लाइफ को लेकर भी रह सकती है। वैसे तो देखो ये Career reading है, लेकिन यहाँ पे चीज़ें ऐसे हैं कि करियर वाइज अगर देखा जाए, प्रोफेशनली देखा जाए तो सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन because अगर पर्सनल लाइफ में कुछ प्रॉब्लम चल रही है, कुछ लोग यहाँ पे खुद को बहुत ज़्यादा अकेला फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा लोनली फील कर रहे हैं और आप चाहते हो कि कोई भी पर्सन आपकी लाइफ में आए, आप किसी के साथ रिलेशनशिप में जाओ, आप किसी के साथ इंजॉय करो। इवन अगर यहाँ पे कुछ लोग सिंग you know relationship में हैं या शादी हो गई है, रिलेशनशिप के बावजूद भी यहाँ पर आप लोग लोनली फील कर रहे हो because वो इमोशनल अटैचमेंट यहाँ पर थोड़ा सा कम है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। अब मन को तो कहीं और लगाना है ना, तो मन यहाँ पे कुछ लोगों लोगों का तो मैं बताऊँ स्पिरिचुअलिटी में जा रहा है, ध्यान में जा रहा है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन में जा रहा है, चीज़ें सीख रहे हो, समझ रहे हो, फॉलो कर रहे हो, अप्लाई कर रहे हो, हील करने की कोशिश कर रहे हो। लेकिन कुछ लोग यहाँ पे स्टिल ऐसे हैं जो थोड़े से परेशान हैं, you know यहाँ पे किसी भटकने वाली सी एनर्जी है। और मैं आप लोगों से ये कहूँगी कि देखो भटकना नहीं, ऑप्शन फर्स्ट भटकना नहीं। कभी कभी you know इस तरीके का होता है कि हम अकेला फील कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी से भी जाके you know emotional attachment बना लो। समझ रहे हो मैं क्या कह रही हूँ? ऐसे सिनेरियो में लोग आपका फ़ायदा उठाते हैं और यहाँ पर आप अपने नए कार्मिक रिलेशनशिप को डेवलप कर लेते हैं। तो जब तक कि आप खुद को कम्प्लीटली हील नहीं कर लेते, अपने आप को समझ नहीं लेते, अपने आप को सेटल नहीं कर लेते, मैं आपसे ये कहूँगी कि आप टेम्परेली you know जो अटैचमेंट्स हैं उनको अवॉइड ही करना। ओके, ऑफ कोर्स आप घूमो फिरो, दोस्त बनाओ, लेकिन उस वे में मैं आपको कहूँगी कि मत जाना, नहीं तो फिर आपके करियर के ऊपर भी आगे जाके उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। I hope यहाँ पर लोग समझ गए हों, जो भी लोग इस चीज़ को लेके कंफ्यूज्ड हैं। सो, आपके करियर में जो चीज़ें हैं वो बहुत अच्छे तरीके से आगे हो रही हैं, यहाँ पे हीलिंग भी आ रही है, यहाँ पे आपकी मैनिफेस्टेशंस भी पूरी हो रही हैं, लेकिन आपको अपनी पर्सनल लाइफ को थोड़ा सा बैलेंस करना पड़ेगा। तो कुछ ऐसी चीज़ों को करिए जो करने से आपको खुशी मिलती है, है ना। जैसे ऑफिस के बाद, अपना काम के बाद जो भी कुछ आपको अच्छा लगता है, आपने योगा सेंटर ज्वाइन कर लिया, आपने जिम स्टार्ट कर लिया, आपने कुछ सीखना शुरू कर लिया, आपने पार्ट टाइम कुछ क्लासेस ले ली, है ना, या कुछ थेरेपी सेशंस वगैरह रहते हैं, कंडक्ट करवाए जाते हैं, तो आपने वो कर लिए। तो बेसिकली अपने मन को थोड़ा सा लगाओ और अपने आप को हील करो। और सुबह उठकर अगर आप जल्दी, सुबह जल्दी उठकर अगर आप Meditation करते हो, वैसे तो देखो मैं कहती हूँ कि अगर सुबह उठकर you know यहाँ पे कमेंट्स आते हैं मैम सुबह करें, रात में करें, कब करें। मैं कहती हूँ कभी भी कर लो, बस कर लो। हाँ, अगर सुबह सुबह करते हो तो वो सबसे बेस्ट है, लेकिन अगर नहीं हो पा रहा है इन केस, तो जब भी टाइम मिल रहा है ना, कर लो, ठीक है। तो <laughs> ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं रखना। ऑप्शन फर्स्ट, आपका करियर में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा है, मैं आपको बता दूं, बस आपको अपनी मेहनत करते रहनी है और आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। एक और चीज़ मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए कही जा रही है कि अपने प्रोफेशन में, अपने ऑफिस में ना थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहना, नहीं तो आपकी आपके कोवर्कर्स के साथ या आपके साथ में जो लोग काम करते हैं उनके साथ ना थोड़ी सी अनबन सी हो सकती है, थोड़ी डिस्प्यूट हो जाए किसी पॉइंट को लेके, किसी चीज़ को लेके। तो क्योंकि मैंने कहा ना पर्सनल लाइफ में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस चल रहा है, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं थोड़ी सी इफ़ेक्ट कर सकती हैं। तो गुस्सा नहीं करना है आप लोगों को बिल्कुल भी। ऑप्शन फर्स्ट, अपने मन को शांत रखना है, यहाँ पे ये कहा जा रहा है। जब भी गुस्सा आए मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगी किसी को रिप्लाई मत करो, ठीक है। थोड़ी देर आप you know बैठ जाओ कहीं शांति में, पानी पी लो, डीप ब्रीदिंग करो, कुछ अच्छा म्यूज़िक लगा लो। You know मेरे साथ ऐसा होता है कभी-कभी <clears throat> मेरा मूड ऑफ है किसी वजह से या गुस्सा आ रहा है, लाइक मुझे भी गुस्सा आता है, मैं कोई बुक रीड करने बैठ जाती हूँ, लाइक, और थोड़ी देर में जैसे जैसे you know मैं उसमें कम्प्लीटली खो जाती हूँ और फिर मैं भूल जाती हूँ। <laughs> तो उस वक्त हमने you know अपनी एनर्जी को चैनल कर लिया, जैसे ये मेरा तरीका है, बाकी आप अपने तरीके को ढूंढना। मैंने कुछ रीडिंग कर ली, राइट, तो वो एनर्जी ट्रांसफॉर्म हो गई वैसे। तो इसी तरीके से आप भी अपने अंदर कुछ ढूंढिए, थोड़ा सा ढूंढिए। ये चीज़ें हमें खुद के साथ थोड़े से एक्सपेरिमेंट्स करने से पता चलती हैं। हाँ चलिए और देखते हैं ऑप्शन फर्स्ट।
Spiritual union number two, <clears throat> passion ignited and deception and envy. अच्छा, ओके। सो ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज है आप लोग के लिए। अगर आप बार बार बिट्रेयल को फेस कर रहे हैं, बार बार आपको मीन लोग आपकी लाइफ में मिल रहे हैं, बार बार ऐसे लोग मिल रहे हैं जो केवल मतलब के लिए आपके पास आ रहे हैं, आपको दुख दे रहे हैं, आपको परेशानी दे रहे हैं, जिनकी वजह से आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हो, मैं आपको बता दूं ये कहाँ से शुरू हो रहा है। ये, ये याद आपके काफ़ी टाइम, लगभग पाँच छः सात साल पुराना, पुरानी ये मुझे मेमोरी आप लोगों की नज़र आ रही है कि कुछ हुआ था आप लोगों के साथ, कुछ ऐसी चीज़ हुई थी कि आपने एक्सपेक्ट नहीं किया अ, कि ये इंसान मुझे धोखा देगा या ये इंसान मुझे हर्ट कर सकता है। कुछ, कुछ तो हुआ था भाई यहाँ पे, आप याद करने की कोशिश करना। और उस वक्त बहुत ज़्यादा बुरा इम्पैक्ट पड़ा आपके ऊपर, आपकी लाइफ के ऊपर, आपकी मेंटल हेल्थ के ऊपर, और वो चीज़ जैसे आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाके ना फिट हो गई, फिट हो गई। अब हो क्या रहा है कि आप बार बार लोगों पे ट्रस्ट कर रहे हो, आप बार बार लोगों को चांस दे रहे हो और आपको बार बार वो सेम एनर्जी यहाँ पर रिपीट हो रही है। तो आपको अपनी इस एनर्जी को हील करना पड़ेगा, ठीक है। ये मैसेज है यहाँ पर। हील करने के लिए आप होपोनोपोनो प्रेयर को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट है स्पिरिचुअल यूनियन का कार्ड। तो यस, ऑप्शन टू की एनर्जी है यहाँ पे। बहुत जल्द ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों को अपने जीवन से जुड़ी ना बहुत सारी इम्पॉर्टेंट, अ, इम्पॉर्टेंट कुछ चीज़ें समझ में आने वाली हैं, अपने कुछ पैटर्न समझ में आने वाले हैं। ऑफ कोर्स यहाँ पर मैं हीलिंग आप लोगों के लिए आते हुए देख रही हूँ। यहाँ पे यूनियन का मैसेज है, तो जैसे जो पर्सनल लाइफ में भी अभी प्रॉब्लम्स चल रही हैं ना, यहाँ पर वो सॉर्ट होंगी। आप बस थोड़ा सा सब्र रखिए, कोई गलत डिसीज़न यहाँ पर नहीं लेना है जल्दीबाजी में। और अगर से कुछ लोग सेपरेशन से गुजर रहे हैं तो मैं वापस से देख रही हूँ कि उन लोगों के लिए भी यूनियन होगी। लेकिन आप अपनी you know इन चीज़ों का इम्पैक्ट बस ये कहा जा रहा है कि अपने करियर के ऊपर नहीं पड़ने देना, अपनी प्रोफेशनल लाइफ को अलग रखो, अपनी पर्सनल लाइफ को अलग रखो। पैशन इग्नाइटेड का मैसेज यहाँ पर है कि अपने पैशन को फॉलो करो। ऑप्शन फर्स्ट, आपका पैशन आपको सक्सेस दिलाएगा, आपके जीवन को खुशियों से भरेगा। तो अपने पैशन को यहाँ पर फॉलो करना है, अपने दिल की इच्छा को यहाँ पर फॉलो करना है। तो ये मैसेज यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रहा है। चलिए अभी यहाँ से देखते हैं और क्या गाइडेंस है ऑप्शन फर्स्ट।
Come give with unconditional love and grace. यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो एनर्जीज है भाई आपकी लव लाइफ की हाईलाइट हो रही है। और यहाँ पे भी जैसे ये स्पिरिचुअल यूनियन में यहाँ पे भी you know to की एनर्जी है, दो लोग की एनर्जी है बेसिकली। तो यहाँ पे <laughs> आप लोग देखो, अगर पर्सनल लाइफ से रिलेटेड भी यहाँ पर आप लोग की कोई विश है तो वो भी ज़रूर पूरी होगी, क्योंकि वैसे तो ये रीडिंग Career reading है, लेकिन फिर भी यहाँ पे पर्सनल लाइफ को ज़्यादा लेकर मैसेज आ रहे हैं। तो पर्सनल लाइफ से जुड़ी हुई जो भी प्रॉब्लम्स हैं ऑप्शन फर्स्ट, वो भी यहाँ पर सॉर्ट होंगी। जस्ट जैसे मैंने कहा कि अपनी पर्सनल और अपनी प्रोफेशनल लाइफ को अलग-अलग यहाँ पर रखना है। Give with unconditional love and grace, यानी कि कहा जा रहा है कि अपने काम से प्यार करो, जो भी कुछ कर रहे हो ना पूरे दिल से करो। आधे अधूरे मन से काम करोगे तो आपको उतने रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। आपका कोई भी काम है, कोई भी वर्क है, पहले खुद को थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर करो और फिर पूरे मन के साथ, पूरी शिद्दत के साथ, पूरे प्यार के साथ वो काम करो और फिर देखना कि आपको कितने अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर मिलते हैं। आओ listen to message messages of the angels. Wow, और ये आउल की एनर्जी मुझे यहाँ पर कैसे फील हो रही है ऑप्शन फर्स्ट कि आपके एंजल्स, स्पिरिट गाइड्स आपको बार बार कोई साइन दे रहे हैं, लेकिन आप बार बार उसको इग्नोर कर रहे हो। आप बार बार कह रहे हो शायद ये कोइंसिडेंस है, शायद ये ऐसे ही है। तो यहाँ पे एंजल्स कह रहे हैं कि हम तुम्हें साइन दे रहे हैं, तुम समझ क्यों नहीं रहे हो। तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोगों के लिए मैसेज मिल रहा है ऑप्शन फर्स्ट। तो आपके आसपास जो भी चीज़ें हो रही हैं अवेयर रहिए, अपने PRESENT मोमेंट में रहिए। और मुझे यहाँ पे यही सुनाई दे रहा है कि कुछ भी कोइंसिडेंस नहीं है, एंजल्स आपको हेल्प कर रहे हैं। अगर आपको कुछ स्पेशली यहाँ पे इस तरीके के, अम, <clears throat> ड्रीम्स भी आ रहे हैं ना, उनका भी कोई ना कोई मतलब है। तो आपको अपने ड्रीम्स को भी थोड़ा सा डिकोड यहाँ पर करना है, ठीक है। और देखते हैं यहाँ से एक और card, Raven, prepare for change. तो यस, ऑप्शन फर्स्ट, बहुत सारे बदलाव आपके जीवन में आने वाले हैं, बहुत कुछ होने वाला है, बहुत सारी चीज़ें हैं, पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ दोनों में। हम्म, और देखते हैं यहाँ से ऑप्शन फर्स्ट के गाइडेंस है। The guinea pig, heal your heart. तो यस, मैंने ये पहले भी मैसेज आप लोगों को दिया है कि अपने, अपने इमोशंस को हील करो, अपने हार्ट चक्रा को हील करो। कुछ पुरानी यहाँ पे यादें हैं, कुछ स्टक यहाँ पे एनर्जी है जिसकी वजह से वो सेम चीज़ें आपके साथ बार बार रिपीट हो रही हैं। तो उसके अगेंस्ट यहाँ पे आप होपोनोपोनो प्रेयर को कर सकते हो और दूसरा कुछ अच्छी एफर्मेशंस को आप अपनी लाइफ में इंक्लूड करिए। देखो यूट्यूब भरा पड़ा है एफर्मेशन से, बुक्स हैं इतनी सारी, प्लीज़ थोड़ा रिसर्च करो, आपको सब कुछ मिल जाएगा, है ना, सब कुछ मिल जाएगा, बस सीखने की चाह होनी चाहिए, ठीक है।
दूसरा मुझे यहाँ पे एक वर्ड सुनाई दे रहा है, कंसिस्टेंसी। तो कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं जो शुरू तो करते हैं लेकिन दो चार दिन किया फिर छोड़ दिया या फिर गैप हो गया। तो कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप खुद को हील कर रहे हो, Meditation दे Meditation कर रहे हो, एफर्मेशंस कर रहे हो, तो कंसिस्टेंसी यहाँ पर आपको रखनी पड़ेगी। Free your pain the elephant, तो अपने आप को अपने दुख से आज़ाद करो। वो दुख ना कहीं आपने अपने सीने में दबा रखा है ऑप्शन फर्स्ट, जो रिपीट हो होकर आपकी लाइफ में आ रहा है। अपने दुख से खुद को आज़ाद करो और फिर देखोगे आपकी लाइफ किस तरीके से ट्रांसफॉर्म होती है। आपका हार्ट चक्रा इस वक्त हो सकता है बहुत ज़्यादा हैवी हो रहा हो, तो यहाँ पे रिलीज़ करने की ज़रूरत है। लास्ट रीडिंग में किसी ने पूछा भी था कि you know full moon के टाइम पे मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, मुझे नेम अभी याद नहीं है, तो मैंने बोला उसमें कि आप रिलीज़ करें, रिलीज़ करें। I release my this anger, you know, I release my anger, I release this emotion, I release my insecurity, I release my fear. तो आपको इस तरीके से रिलीज़ रिलीज़ ये वापस बार बार चैंट करना है, ठीक है। ये एक्सरसाइज है। लेकिन हाँ, मैं ये ऐसे कहूँगी कि ऐसा मत करना कि एक दिन बैठ के बहुत ज़्यादा टाइम तक करो। शुरू में आप थोड़ी सी एफर्मेशन देना, करीबन पंद्रह बीस, ठीक है ना, फिर रुक जाना, क्योंकि हम रिलीज़ कर रहे होते हैं ना तो थोड़ा हैवी भी फील होने लग जाता है, आईज़ में पेन हो रहा है या थका थका सा फील कर रहे हैं। तो अगर आप बिल्कुल बिगनर हो ना तो धीरे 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 करके you know बिल्कुल थोड़े से शुरू करना है। ओके, हेल्पफुल पीपल, तो यस कुछ लोगों की हेल्प आपको मिल सकती है और कोई भी अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आए, कोई आपको बताए तुम इस चीज़ के लिए अप्लाई करो, देखो ये जॉब है, देखो ये बिजनेस है, तुम ऐसे इन्वेस्ट कर सकते हो, तो आप किसी के सजेशन को कंसीडर करिएगा, because वो एंजल्स की तरफ से ही आप लोग के लिए मैसेजेस होंगे, ठीक है। चूज़ ए न्यू डायरेक्शन, तो यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट कहा जा रहा है कि एक नई डायरेक्शन को चूज़ करो अपनी लाइफ में अभी आगे बढ़ने के लिए। ओके ऑप्शन फर्स्ट, तो ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। सो, अपने कमेंट you know feedback ज़रूर शेयर करिएगा कमेंट करके। इस रीडिंग को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए bye. Hello option two, so अगर आप लोगों ने टाइगर का कार्ड चूज़ किया है तो चलिए देखते हैं आपके करियर के लिए यहाँ पर क्या मैसेज है, क्या गाइडेंस है, एडवाइस है और कैसे रहने वाला है करियर लाइफ में, you know आपकी प्रोफेशनल लाइफ में सब कुछ, ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखेंगे। सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे ना आपकी बहुत ज़्यादा एक अप्रोच नज़र आ रही है कि किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे हो, बहुत ज़्यादा ट्राई कर रहे हो।
बहुत ज़्यादा एक फोकस्ड एनर्जी है कि एनी how मुझे मेरे सपनों को पूरा करना है, मुझे इस चीज़ को अचीव करके रहना है। आप अपने लिए एक टारगेट फिक्स कर रहे हो। कुछ लोग के लिए ऐसा भी रह सकता है कि 2024 में मुझे ये चीज़ अपने लिए चाहिए और आप बहुत सारे एफर्ट्स कर रहे हो, बहुत यहाँ पर मेहनत करने के लिए तैयार हो, एक लीप लेने के लिए यहाँ पर तैयार हो, एक जंप करने के लिए यहाँ पर तैयार हो। तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यहाँ पे you know एक इम्पैक्टफुल एनर्जी है, बहुत ज़्यादा जैसे स्ट्रॉन्ग will power के साथ आप लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो, अपनी विशेस को यहाँ पर मैनिफेस्ट कर रहे हो, अपनी पर्सनैलिटी के अंदर बहुत सारे चेंजेस लाने की कोशिश कर रहे हो। देखते हैं ऑप्शन टू क्या मैसेजेस हैं यहाँ पर आप लोगों के लिए, कैसे रहने वाला है करियर में सब कुछ। Option two, knight of cups, okay, the high priestess, ठीक है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है ठीक है ठीक है। दो ऑप्शंस होंगे आपके सामने और आपको एक ऑप्शन को दोनों में से सेलेक्ट करना है। अब वो सबके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। मैं बताती हूँ, थोड़ी सी सिचुएशन यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूँगी अभी। Four of swords, okay, death, seven of pentacles and eight of cups, ठीक है। सो यहाँ पर ऑप्शन टू, जैसे मैंने कहा कि दो ऑप्शन होंगे आप लोगों के सामने और ये तीन ये तीनों कार्ड्स ना ऑप्शन फर्स्ट में भी थे। कुछ चीज़ें हो सकता है कि ऑप्शन फर्स्ट में भी आप लोगों के लिए कुछ मैसेजेस हों, कुछ गाइडेंस हो, तो आप एक बारी वो रीडिंग को अपने लिए भी देख लीजिएगा, इन केस अगर आपको वो कार्ड भी अट्रैक्ट कर रहा हो, ऐसा भी हो सकता है। सो यहाँ पे ऑप्शन टू दो ऑप्शंस होंगे आप लोगों के सामने और आपको उनमें से किसी एक ऑप्शन को अपने लिए चूज़ करना है। एक ऑप्शन ऐसा होगा जो कि आपको थोड़ा सा जल्दी रिजल्ट दे देगा, हाँ, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ लीक पॉइंट भी होगा साथ में। और एक ऑप्शन ऐसा होगा जो कि आपको थोड़ा देर से रिजल्ट देगा, जहाँ पे आपको थोड़ा देरी से सक्सेस मिलेगी, लेकिन यहाँ पे जो आप नींव रखोगे वो स्ट्रांग होगी, वो सॉलिड होगी और वो आपको एक तरीके से आपकी मंजिल तक लेकर जाएगी। तो मैं ऐसे नहीं कह रही कि पहला वाला ऑप्शन जो है वो कम्प्लीटली ख़राब है। अब क्योंकि जनरल रीडिंग है ना, तो सबकी अलग-अलग सिचुएशन यहाँ पर रही रहेगी। तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा you know समझदारी से चूज़ करना है कि आपको किस ऑप्शन को चूज़ करते हुए अपनी लाइफ में अभी आगे बढ़ना है। थोड़ा सा मेडिटेट करें, ध्यान करें, भगवान जी से पूछें कि आपके लिए क्या सही है, क्या गलत है।
है ना, आपके लिए बेस्ट क्या रहेगा और आप उस हिसाब से अपनी लाइफ में डिसीज़न लें। कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे ऐसा नज़र आ रहा है कि आप लोग हो सकता है हेल्थ रिलेटेड इश्यूज से थोड़ा सा डील कर रहे हो, थोड़ा सा परेशान चल रहे हो, उसकी वजह से अपना हंड्रेड परसेंट ध्यान जो है वो आप अपने करियर के ऊपर नहीं दे पा रहे हो। तो यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि प्लीज़ अपनी हेल्थ को निगलेक्ट मत करो। You know होता क्या है जो आजकल मैं देख रही हूँ कि लोग you know career में लगे पड़े हैं, पूरे दिन जॉब कर रहे हैं। मैं ऐसा नहीं कह रही वो गलत है, ऑफ कोर्स वो बहुत बहुत अच्छा है, लेकिन अपनी हेल्थ को निगलेक्ट कर रहे हैं। और फिर होता क्या है आगे जाके हेल्थ बिल्कुल you know अच्छी रहती नहीं है, फिर जितना भी पैसा कमाया जो भी कमाया वो सारा हेल्थ में लगा लग जाता है। तो यहाँ पे इससे अच्छा ये है ना कि आप पहले से ही अपनी हेल्थ को टाइम दो, अपनी फिटनेस को टाइम दो, अच्छी चीज़ें खाओ पियो, वर्कआउट करो, ध्यान करो कि पहले से ही you know आप एक बैलेंस you know life के साथ यहाँ पर आगे बढ़ो। तो यहाँ पे ऑप्शन तो यही कहा जा रहा है कि अगर हेल्थ को रिलेटेड आप लोग कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स बनी रहती हैं, एक तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा कुछ न्यूट्रिशन वाली चीज़ें खाने की ज़रूरत है, कुछ हेल्दी चीज़ें यहाँ पर आपको अपनी लाइफ में अडप्ट करने की ज़रूरत है, एक अच्छा लाइफ स्टाइल यहाँ पर आप लोगों को क्रिएट करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे ये मैसेज मुझे मिल रहा है कि जान है तो जहान है, है ना। आप कितने ही प्लानिंग बना लो, आप कितना ही सब कुछ कर लो, लेकिन अगर हेल्थ ठीक नहीं है ना तो फिर कुछ भी नहीं अच्छा लगेगा आप लोगों को, है ना। और हेल्थ को हम बहुत बारी ग्रांटेड पे ले लेते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन टू आपके लिए ये मैसेज है कि करियर में सब कुछ धीरे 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 ग्रो करता चला जाएगा। I know हाल फिलहाल में थोड़ी सी डिसीजंस आपको लेने हैं, थोड़ी सी कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, थोड़ा सा अम, चीज़ें जो है वो कि उथल पुथल सी बिखरी हुई सी आपको नज़र आ रही हैं, लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप अपनी हेल्थ को भी टाइम दो, थोड़ा सा खुद को टाइम दो, दो रिलैक्स करो, खुद को पैम्पर करो और धीरे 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 you know career में सारी चीज़ें जो है वो ठीक होते चले जाएंगी। ये मैसेज आप लोगों के लिए यहाँ पर आ रहा है। करियर में कुछ लोगों को यहाँ पर you know अपने फाइनेंसेस को हील करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा यहाँ पे करियर हीलिंग लगेगी, फाइनेंसेस हीलिंग लगेगी आप लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ ब्लॉकेजेस हैं, चीज़ें होते होते रह जाती हैं, प्रोजेक्ट मिलते मिलते हाथ से चला जाता है, जितनी मेहनत कर रहे हो उतनी अर्निंग नहीं हो पा रही है। तो यहाँ पे थोड़ी सी फाइनेंसेस को लेकर ऑप्शन जो हीलिंग लगेगी वो हीलिंग करो एंड वैसे ही सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छी होती चली जाएंगी। आप लोग चाहें तो पाई राइट मैं दिखाती हूँ, ये है पायराइट। फ़िलहाल मेरे पास इसके क्लस्टर्स तो नहीं है, लेकिन मेरे पास इसके पेंडेंट हैं, मेरे पास इसके ब्रेसलेट्स हैं, तो आप अपने लिए वो ले सकते हो। और ये you know एक तरीके से फाइनेंसेस को हील करने का ही काम करता है। ये आपके अंदर जो लिमिटिंग बिलीफ्स होते हैं आपके फाइनेंसेस को लेके, आपके करियर को लेके, ये उन्हें आपकी लाइफ में से दूर करता है। ये सक्सेस का स्टोन है, तो डेफिनेटली आप इसका ब्रेसलेट या पेंडेंट वेयर कर सकते हो। और अगर आप लोग ये क्लस्टर्स लेना चाहते हो तो मुझे बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में, मैं कोशिश करूँगी कि जल्द से जल्द मैं इसको आप सभी के लिए अवेल करवा सकूँ। <laughs> ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगता है और सबसे ज़्यादा टाइम मुझे लगता है एनर्जाइज़ करने में, तो उसी वजह से चीज़ें कभी-कभी थोड़ा सा डिले हो जाती हैं क्रिस्टल्स को लेके, क्योंकि ऐसे तो मुझे रखना हो तो मैं बहुत कुछ रख लूँ, लेकिन एनर्जाइज़ करने में बहुत एनर्जी लगती है, तो <laughs> इस वजह से मैं थोड़े से लिमिटेड प्रोडक्ट्स रखती हूँ। खैर छोड़िए वो सारी बातें। यहाँ पे आपके करियर की बात करते हैं ऑप्शन टू। तो जैसे मैंने कहा कि हील करिए, वैसे वैसे सारी चीज़ें जो हैं वो आपके करियर में ठीक होती चली जाएंगी, ठीक है। अभी कुछ और भी कार्ड्स देखते हैं। ऑप्शन टू, Oh my God, मैं दोबारा से शफल करके लूँगी क्योंकि ये दोनों ही कार्ड ना ऑप्शन फर्स्ट में भी थे। ऑप्शन टू, <laughs> इसे शायद आना ही है, deception and envy. Option first में भी ये कार्ड था। डेफिनेटली ऑप्शन टू आप एक बारी ऑप्शन फर्स्ट की भी रीडिंग चेक कर लेना, क्योंकि कुछ मैसेजेस वहाँ पर आप लोगों के लिए हो सकते हैं, ठीक है। हार्ट चक्रा का यहाँ पे कार्ड है, ट्रैप्ड इन फियर, हील करने की ज़रूरत है। ऑप्शन टू इन केस अगर कुछ लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, करियर में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, आपको लग रहा है कुछ भी चीज़ ना सेटल्स ही नहीं हो पा रही है, पर्सनल लाइफ है, प्रोफेशनल लाइफ है, हेल्थ है, सब जगह कुछ ना कुछ ऐसे ही उथल पुथल सा बस चल रहा है, बस कट रहा है, तो यहाँ पर ऐसा ही है कि आपको खुद को हील करना पड़ेगा। डेली बेसिस पे Meditation करिए और नेचर में वॉक करने ज़रूर जाइए। अभी तो बहुत सर्दी है, लेकिन घर में ही थोड़ा सा प्राणायाम कर लो। इनकेस अगर आपके एरिया में सर्दी नहीं रहती है तो आप तो ज़रूर वॉक पर जाइए, थोड़ा सा नेचर में रहिए, नेचर से कनेक्ट करिए। ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों से कही जा रही है। अपने हार्ट चक्रा को, हार्ट चक्रा को आप लोगों को हील करने की ज़रूरत है। हमारी जो भी मैनिफेस्टेशंस होती हैं ना, हमारे थर्ड आई चक्रा और हमारे हार्ट चक्रा की एनर्जी से पूरी होती है, क्योंकि जब तक हम फील नहीं कर पा रहे हैं वो Blessings को, जब तक हम फील ही नहीं कर पा रहे हैं कि हम इस चीज़ को अचीव कर सकते हैं, हमें ये मिल सकता है, तो वो कैसे मैनिफेस्टेशन पूरी होगी ना। मैनिफेस्टेशन का जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है फीलिंग। तो अपनी मैनिफेस्टेशंस में यहाँ पे कहा जा रहा है कि फीलिंग ज़रूर ऐड करिए और जो भी PAST के you know चीज़ों को let go करिए। ये, ये मैसेज है, let go करिए। आपने खुद को खुद ही ट्रैप कर रखा है, आप खुद ही सोचते हो अरे मुझसे कैसे होगा, और बहुत सारी नेगेटिव बातें शायद आप खुद से करते हो, नेगेटिव सेल्फ टॉक जिसे हम कहते हैं। Please stop this option two, क्योंकि अगर आप ऐसे ही करोगे ना तो फिर मत एक्सपेक्ट करना कि कोई ब्लेसिंग आएगी। मैं पहले ही बता दूं, फिर तो ये आएगी जाएगी आएगी जाएगी और ज़िंदगी कट जाएगी, क्योंकि और लोगों की भी ऐसे ही कट रही है ना। वो तो आप लोग अवेयर हो, रीडिंग्स देख रहे हो, है ना, Meditation कर रहे हो, ध्यान कर रहे हो स्पिरिचुअलिटी के लिए। सो ऑप्शन टू, आप लोग लकी हो कि एंजल्स आपको गाइड कर रहे हैं यूनिवर्स की तरफ से, जैसे रीडिंग, क्योंकि देखने वाले तो इतने लोग हैं, है ना, लेकिन आपके लिए यहाँ पे मैसेजेस आ रहे हैं तो आप बहुत लकी हो। और अगर तभी भी आप नहीं समझो, तभी भी आप इन चीज़ों को फॉलो नहीं करो, तो फिर, फिर तो फिर क्या ही होगा ना। कुछ टाइम बाद फिर आप रीडिंग भी देखना छोड़ दोगे कि कुछ नहीं होता, है ना। तो यहाँ पर जो चीज़ें बताई जा रही हैं, जो गाइडेंस दी जा रही है, उसको फॉलो करिए, मैं यही कहूँगी, ठीक है। और देखते हैं यहाँ से option two, horse, care for others and let them be free. Yes, यहाँ पे कहा जा रहा है कि बहुत बारी क्या होता है, हम किसी की हेल्प कर रहे हैं, है ना, तो हम अटैचमेंट पाल लेते हैं, हम एक्सपेक्टेशंस बांध लेते हैं कि हम अब ह-, ये, ये इंसान भी हमारी हेल्प करेगा, ये भी हमें खुशी देगा, या ये भी हमें ऐसे ही ट्रीट करेगा, या इससे भी हमें रिटर्न में ऐसे ही प्यार मिलेगा, ऐसे ही केयर मिलेगी। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आप अपना रोल प्ले करें, है ना, आपको मदद करनी है मदद करो, केयर करनी है केयर करो, जैसे जैसे आपको करना है, लेकिन आप बदले में उनसे एक्सपेक्टेशंस नहीं रखें, आप उन्हें फ्री छोड़ दें। और जब कहते हैं ना कि भगवान जी आपकी जब नीयत को देखते हैं, आपके अंदर अच्छाई को देखते हैं, तो वो किस तरीके से you know आपको चीज़ें रिटर्न करते हैं, आपको पता भी नहीं चलता है। और यूनिवर्स का यही रूल है कि जो आप देते हो वही आपको मिलता है। बस हाँ, <laughs> अपने जो you know ये सबकॉन्शियस माइंड के जो बिलीव्स होते हैं, इनको थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है सम टाइम, नहीं तो हम PAST की एनर्जी में, PAST के इमोशंस में ही स्टक रह जाते हैं। Elephant, open yourself to true abundance. Yes, यहाँ पे कहा जा रहा है कि खुद को ओपन करो। यहाँ पे मैंने कहा ना कि आपने खुद को खुद ही ट्रैप में कर रखा है, मुझसे नहीं होगा, मुझसे होगा कि नहीं होगा। अपने ऊपर डाउट्स को करना you know बंद करो। ऑप्शन टू, अपने से प्यार करो, अपनी केयर करो, अपने आप को खुश रखो, अपने आप को पैम्पर करो, थोड़ा उछलो, नाचो, गाओ, कूदो, हंसो, गाओ। ऐसे यहाँ पे आप लोगों के लिए कहा जा रहा है। अपनी लाइफ को एंजॉय करो। क्यों इतना हर वक्त सीरियस सा जैसे आप लोग फेस बना के रहते हो, अपनी लाइफ को आपने एक बर्डन के तरीके से ले रखा है। भाई ये जीवन एंजॉय करने के लिए हुआ है, है ना, खुश रहने के लिए। ऑफ कोर्स साथ के साथ प्रैक्टिस, हीलिंग, वो सब तो चले गई, मैनिफेस्टेशन वो तो चले गई, लेकिन अपनी लाइफ को एंजॉय भी करो, ये चीज़ यहाँ पर कही जा रही है। ओके, यहाँ से देखते हैं ऑप्शन टू और क्या मैसेज है। Option two, The zebra become one with the herd. अभी कुछ लोग क्या कहेंगे यहाँ पे, वो देखो वो तो कितना खुश रहता है, वो तो ऐसा सब कुछ नहीं करता है ना। मतलब आप लोग अपनी लाइफ को दूसरे लोगों से कंपेयर कर रहे हो। देखो हर किसी का कर्मा अलग है, हर किसी की लाइफ जर्नी अलग है, हर कोई अपने आप में अलग है। तो आप अपने आप को दूसरों से तो बिल्कुल भी कंपेयर नहीं करो, आप सबसे अलग हो। तो आपको अपनी इंडिविजुअलिटी के साथ काम करना है, खुद को प्यार करना है। ऑप्शन, ऑप्शन टू, आप खुद से ही, मैं बोलूँगी कि खुद से ही माफ़ी मांगिए, because आपकी ना बहुत ज़्यादा ने-, नेगेटिव सेल्फ टॉक रही है। खुद से ही आपने खुद को ही इनसिक्योरिटी में डाला, खुद को ही डर में डाला, खुद के ऊपर ही डाउट किया। आपको खुद को बहुत सारा प्यार देने की ज़रूरत है, अपने इनर चाइल्ड से माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, अपने इनर चाइल्ड को यहाँ पर हील करने की ज़रूरत है, अपने सबकॉन्शियस को यहाँ पर हील करने की ज़रूरत है। ये मैसेज ऑप्शन फर्स्ट में भी था, पता नहीं क्यों रिपीटेड, अ, ये मैसेज यहाँ पर आप लोग के लिए भी आया है। The camel know that you are worthy of love. <laughs> आपको प्यार ज़रूर मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। ऑप्शन टू, वो अप्रिसिएशन, वो प्यार, वो केयर, लेकिन सही समय पे मिलेगा, है ना। मैं Career reading कर रही थी, लेकिन ऑप्शन फर्स्ट का भी कुछ कुछ ऐसे ही था और आप लोगों का भी। सो, यहाँ पे भाई सब कुछ अच्छा हो जाएगा। ऑप्शन टू, आप खुद को हील करना तो शुरू करो, आप पेशेंस रखो, आप धैर्य रखो, अपनी मेहनत करो, सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ठीक है। लास्टली देख लेते हैं एंजल्स की तरफ से क्या मैसेजेस हैं। ऑप्शन टू, आप लोग चाहें तो पायराइट के साथ ना ग्रीन एवेंचुरिन को भी वेयर कर सकते हो। ये है ग्रीन एवेंचुरिन, तो आप इसके भी स्टोन को, स्टोन मेरे पास है, आप पेंडेंट या ब्रेसलेट को वेयर कर सकते हो, तो आपके हार्ट चक्रा की भी हील करेगा, आपके इमोशंस को भी हील करेगा। इन केस लव लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, I am sorry, उनको भी हील करेगा। ओवरऑल आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। कुछ लोग मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा जैसे गुस्सा है आप लोगों के अंदर, मुझे ऐसा फील हो रहा है, तो प्लीज़ अपनी एनर्जी को सेटल डाउन करो, ग्राउंडिंग एक्सरसाइज करो आप लोग, थोड़ा सा आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। ऑप्शन टू, कॉम्प्रोमाइज़, तो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ का मैसेज है कि फ़िलहाल हो सकता है कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ेस आप लोगों को करना पड़े फ़िलहाल शुरू में, तो थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट करने की कोशिश करिए, धीरे धीरे चीज़ें जो हैं वो सही हो जाएंगी। बी असर्टिव, तो यहाँ पे नेक्स्ट मैसेज है कि फ्लेक्सिबल रहिए अपनी लाइफ में, ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें जैसे हमने सोच रखी हों वैसे ही हों। तो यहाँ पे एक मैसेज है simple living and high thinking. अभी बहुत ज़्यादा आप लोग को एक्सपेंड करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे कहा जा रहा है थोड़ा सा सेविंग करो, वो आपके आगे जाके आपकी इन्वेस्टमेंट्स में बहुत काम में आएगी, ठीक है। किसी को कुछ भी शो ऑफ नहीं करना है और अपने हिसाब से यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने हिसाब से आप लोगों को चलना है।
Ask your angels. तो नेक्स्ट मैसेज यहाँ पर ये है कि भाई मन में कोई भी कंफ्यूजन है किसी भी तरीके का, कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है, परेशान हो, बस आप अपनी आंखें बंद करो, जिस भी रूप में ईश्वर को मानते हो उनसे कनेक्ट कर लो, या फिर से अगर आप एंजल से कनेक्ट करना जानते हो आप उनसे कर लो, नहीं तो फिर अगर आपके कोई गुरु हैं आप उनसे बात कर लो, आपको आपके सवालों के जवाब ज़रूर मिलेंगे, कोई ना कोई डायरेक्शन आपको ज़रूर मिलेगी। ये मैसेज यहाँ पर आप लोग के लिए है। Okay okay option two. So I hope ये रीडिंग आप लोग को अच्छी लगी होगी, इससे आपको हेल्प मिली होगी। सो, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। रीडिंग अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एंड क्रिस्टल्स परचेज करना चाहते हो, पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर से मेल कर सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।